फ्रेंड्स, आज का टॉपिक है Artificial Insemination, जिसे A.I टेक्निक या A.I मेथड बोला जाता है। Artificial Insemination agriculture livestock production में पूछा जाता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसकी डेफिनेशन से। तो डेफिनेशन है, it is the deposition of male reproductive cells. जो मेल रिप्रोडक्टिव सेल्स हैं उसे हम बोलते हैं sperm in the female tract, that is vagina, by mechanical means rather than natural service. Natural service नहीं होगी अगर जब हम उसमें क्या करवाते हैं, स्पर्म को वेजाइना के अंदर इंड्यूस करवाते हैं मैकेनिकल, मैकेनिकल चीज़ों को यूज़ करके, जैसे कि कुछ टेक्निक्स या कुछ ऐसे इक्विपमेंट्स यूज़ करके, तो उस प्रोसेस को हम बोलते हैं Artificial Insemination. Artificial Insemination जो थी ये फर्स्ट जो इंट्रोड्यूस की थी वो की थी डॉक्टर संपत कुमार ने 1939 में एट डेयरी फार्म जो कि मैसूर में है। और Artificial Insemination जो है सीमेन बैंक में, अ, इस्टेब्लिश हुई थी डेयरी रिसर्च इंस्टीट्यूट में। अ, जो Artificial Insemination का सीमेन बैंक है वो हुआ था डेयरी रिसर्च इंस्टीट्यूट में जो कि करनाल में है। The first buffalo calf was born through A.I, uh, in 1943। जो, जो पहला बफलो काफ बना था वो बना था 1943 में। अब मूव ऑन करते हैं इसकी एडवांटेजेस पे। तो एडवांटेजेस की बहुत सारी, हम जितनी भी लिखेंगे बहुत सारी है। मैंने यहाँ पे फोर्टी, अ, अबाउट 15 इसकी एडवांटेजेस लिखी हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं जल्दी से। सो फर्स्ट है, इंक्रीज करता है usefulness of superior sires. Sires किसको बोलते हैं? बुल को बोलते हैं, और डैम्स आपको पता ही होगा Cows को बोला जाता है जो फीमेल वाली होंगी। तो इंक्रीज करता है सुपीरियोरिटी को, इंक्रीज करता है एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी डिग्री पे। आगे क्या है, सेकंड क्या है कि, अ, जो सर्विस है ना सुपीरियर सायर्स की जनरली एक्सटेंड हो जाती है इससे। तो मतलब एक्सटेंड कैसे होगी कि हम एक ही टाइम पे कितने सारे जो बुल्स हैं ना उसका, अ, एक बुल का जो सीमेन होगा वो कितने सारी जो फीमेल डैम्स होंगी ना उनके अंदर हम जो है वो डाल सकते हैं with the help of mechanical means. उसके बाद है if the sires are use for natural service, अगर हम सायर्स को नेचुरल सर्विस के लिए अगर अकेला यूज़ किया जाए the animal can serve only animal per year. अगर एक ही, अ, जो बुल है वो तो एक ही फीमेल को मतलब रिप्रोड्यूस करवा सकता है ना, उस एक साल में एक ही फीमेल को करवा सकता है ना। लेकिन हम इस टेक्निक के अंदर क्या कर सकते हैं, but the under the artificial insemination the amount of semen secreted by the animal can be used to satisfy requirement of thousand animal per year. एक ही साल के अंदर एक ही टाइम पे हम थाउजेंड्स ऑफ एनिमल जो फीमेल एनिमल्स हैं उनको हम क्या करवा सकते हैं, उन, अ, उनके साथ जो, अ, मेल वाले का स्पर्म होगा उससे हम उसको रिप्रोड्यूस करवा सकते हैं फीमेल वाले को। नेक्स्ट है semen can be quickly and easily transported air to different continents. मतलब एक ही कंट्री में नहीं हम ये करवा सकते, सीमेन बैंक्स तो हर एक कंट्री में बने हैं, तो हम एक कंट्री का दूसरे कंट्री में जाके भी जो है, अ, Cows का, Buffaloes का जो है रिप्रोडक्शन करवा सकते हैं, Artificial Insemination जो है करवा सकते हैं। नेक्स्ट करेंगे, इसमें हमें ब्रीडिंग बुल की मेंटेन करने की नीड नहीं है कि जो बुल है ना उसकी ब्रीडिंग को मेंटेन करने की कोई ज़रूरत नहीं है। एक बार स्पर्म जो है वो ले लिया, जो मतलब सी, सीमेन होगा हमने ले लिया, उसको फ्रोजन करके हमने स्टोर कर देना है। ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है। उसको हम स्टोर किस में करते हैं, लिक्विड नाइट्रोजन पे। कितना टेम्परेचर चाहिए, minus one ninety six degree temperature. इस प्रोसेस को क्रायो प्रिजर्वेशन बोलते हैं। इसमें हम क्या करते हैं, जो सीमेन होता है ना बुल का, वो हम ले लेते हैं, उसको कोल्ड स्टोरेज में रख लेते हैं, फ्रोजन कर देते हैं और फर्दर जितने भी साल चाहें हम उसको यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट करेंगे, spreading of disease is absolutely nil. इससे क्या होगा, जितनी डिजीज़ फैलने का खतरा वो कम हो जाएगा। इस नेक्स्ट क्या है कि अगर हमें साइज़ या वेट की डिफ़िकल्टी आती है, क्योंकि जब Cows के ऊपर या Buffaloes के ऊपर जो बुल है वो मतलब माउंट करती है, तो उससे कई बार क्या होता है कि काउ या Buffaloes जो फीमेल वाली हैं वो अपने पार्टनर का जो भार है वो झेल नहीं सकते, बट इस टेक्निक में ऐसा कुछ होगा ही नहीं, ऐसी दिक्कत ही नहीं आएगी डैम्स और सायर्स के बीच में। Increase the rate of conception, इससे क्या होता है कि हमारा जो कंसेप्शन है that is जो कंसीव करने की क्वालिटी है, जो कि एम्ब्रियो ठहरने की क्वालिटी है, वो और ज़्यादा इंप्रूव हो जाती है because A I semen is being deposited in the mid cervix, जहाँ पर हंड्रेड परसेंट चांसेस होते हैं कि जो एम्ब्रियो वो होगा ही होगा, वहाँ पे जाके एम्ब्रियो डेवलपमेंट होगी ही होगी। Outstanding animal located apart can be mated, मतलब आउटसाइड में कहीं और जो बाहर होंगे नेक्स्ट कंट्री में, तो दूसरी कंट्रीज़ के भी वो क्या करवा सकते हैं, मेटिंग करवा सकते हैं। इससे क्या होगा कि जो हमारी जो पेडिग्री रिकॉर्ड है वो भी बेटर रहेगा, ठीक है। आगे है old and heavy size bull को अगर कोई इंजर्ड है, कोई डिसेबल है, कोई नहीं मतलब करवा कर सकते हैं, पर उनका जो सीमेन है उसके अंदर बहुत अच्छी क्वालिटीज़ हैं, जो उसका सीमेन है हमारे लिए बेनिफिट, हमारी काउ के लिए बेनिफिटेड है, तो हम क्या कर सकते हैं, इस Artificial Insemination से उनका जो सीमेन है वो ले सकते हैं। सो, आगे क्या है, हम उसको फ्रोजन करके रख सकते हैं ताकि जो प्रोजनी हमें मिले even after the the transfer और even after the death of bull की, हमें मतलब उसको हम फ्रोजन इसलिए करके रखते हैं कि जब अगर उसकी डेथ भी हो जाए उस बुल की तो तब भी हम उसका जो about fifteen to twenty years तक जो सीमेन है उसको यूज़ कर सकें। नेक्स्ट क्या है, semen is expanded and number of animal can be cross. एक सीमन से हम कितनी ही फीमेल्स को क्रॉस करवा सकते हैं। नेक्स्ट है frozen semen can be transported to destination once in a month from semen bank. तो हम सीमन बैंक के थ्रू हम जो है ट्रांसफ़र करवाते हैं। सो दैट्स ऑल गाइज, अगर आपको वीडियो पसंद आई होगी और समझ आ गई होगी तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और लाइक भी कर दीजिएगा। अब नेक्स्ट वीडियो में मैं इसकी डिसएडवांटेजेस जो होंगी वो बताऊंगी।